अच्छा जैसे देखो अब थर्ड सम में आ जाओ। थर्ड सम में फ़र्स्ट टू क्वेश्चन तो वो टू इंटू टू मैट्रिक्स की थी, क्योंकि वो दो ही क्वेश्चन थी, अब तीन ही क्वेश्चन आ गई। Two x plus three y plus three z equal to five x minus two y plus z equal to minus four तीन ही क्वेश्चन आ गई। वैसे लिखना तो वैसे ही है we can write this A x equal to b so x is equal to क्या होगा? A inverse b A inverse निकालने के लिए सबसे पहले ए अच्छा A x equal to b तो ए कौन है? एक्स वाई जेड अब एक्स वाई जेड भी आ गया तो एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट कौन है? टू थ्री थ्री एक्स का कोफिशिएंट कौन है? वन यहाँ कौन है? माइनस टू यहाँ कौन है? वन ये लिख दिया हमने। इधर अगर मान लो आपके पास यहाँ एक्स ना होता, सिर्फ़ minus two y plus z हो, जो चीज़ ना हो उसकी जगह ज़ीरो लिख दोगे फिर यहाँ पे, ठीक है? मान लो अब ये क्या है? थ्री एक्स माइनस वाई मान लो जेड नहीं होता तो एक्स का कोफिशिएंट है थ्री थ्री लिख दिया वाई का कोफिशिएंट माइनस वन माइनस वन लिख दिया। मान लो जेड होता ही ना तो यहाँ पे ज़ीरो लिख देते हैं। अब जेड है तो जेड का कोफिशिएंट कौन है? माइनस टू वो लिख दिया। So A x equal to b form में लिख दिया। फिर वही उसी तरह ही हमने सबसे पहले डिटर्मिनेंट निकाला। डिटर्मिनेंट निकालने के लिए वही पहले ये छोड़ा ये छोड़ा, डिटर्मिनेंट हमने निकालना सीख ही रखा, काफ़ी बार कर लिया थ्री बाई थ्री का। फिर एडजॉइंट ए निकाला सारे को फैक्टर्स का ट्रांसपोज, ठीक है? वही plus minus plus minus plus minus plus minus five point two exercise सारी इसी काम में ही निकाली हमने। एडजॉइंट है सारे को फैक्टर्स का ट्रांसपोज वो भी लिख दिया। फिर ए इनवर्स भी निकाल दिया। ए इनवर्स निकाल के क्योंकि अपने को पता है ए इनवर्स का मल्टीप्लाई बी से भी करना है, ठीक है? ए इनवर्स का मल्टीप्लाई बी से भी कर दिया, जिससे अपना एक्स तो एक्स की जगह एक्स वाई जेड आ गया, अब तीन हो गए ना। तो ये मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करके हमारा ये फोर्टी जो डिवाइड में बैठा था वो सबके अंदर डिवाइड में पहुँच गया, वन टू माइनस वन, ये अपनी एक्स वाई जेड की वैल्यू आ गई। ये आंसर सही है क्या नहीं, वो चेक करने के लिए आपको मैंने सिस्टम बता ही रखा है कि एक्स वाई जेड की जो वैल्यू आती है वो यहाँ पहली क्वेश्चन में या दूसरी में या तीसरी में किसी में भी डाल के चेक कर लो, सामने वो जरूर आना चाहिए, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन के टोटल अपने जितने भी पार्ट है पाँच छः पार्ट हैं, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन के भी और फिफ्थ क्वेश्चन भी दो ही पार्ट हैं बस। इनमें कोई ऐसा सम नहीं आएगा जिसमें आपका डिटर्मिनेंट इक्वल टू ज़ीरो हो, वो मैं अगली क्लास में बताऊँगा आपको, ठीक है। आप पहले फ़र्स्ट फाइव क्वेश्चन तक determinant not equal to zero वाले sum, third fourth fifth three by three में, टू बाई टू का तो बता ही दिया determinant A equal to zero हो तो क्या करना है, ठीक है। थ्री बाई थ्री में डिटर्मिनेंट इक्वल टू ज़ीरो हो तो क्या करना है वो आपको बताऊँगा अभी मैं, उसमें भी तो इनफाइनाइट सोल्यूशन होगा ही ना। अगर यहाँ determinant not equal to zero आया है, अगर ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो आया है तो वही इन तो कंसिस्टेंट एंड यूनिक सोल्यूशन लिख के आगे सम करना है। पर अगर ये डिटर्मिनेंट ज़ीरो आ जाए तो वो आपको थ्री इंटू थ्री में सिक्स क्वेश्चन से मिलेगा। अभी आपने सिर्फ फाइव क्वेश्चन तक करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में बताऊँगा आपको। हाँ जो <clears throat> फाइव पॉइंट फोर के फाइव सम्स तक तो हो गए हैं। सिक्स क्वेश्चन में देखो, सिक्स क्वेश्चन में वही बात लिखी हुई है जो आपके थर्ड सम में लिखी हुई, सेकंड सम में लिखी हुई थी टू बाई टू में। Which of the following equation are consistent and if consistent then solve. यानी कि आपको वही थ्री बाई थ्री क्वेश्चन में फिर डिटर्मिनेंट ही चेक करना है। इसके लिए हम पहले इक्वेशन देकर चलते हैं, ठीक है। मैं दो पार्ट कर रहा हूँ सिक्स के, दो पार्ट आप लोग करोगे।
We can write वही we can write these equation in the form of a x equal to b, so x is equal to a inverse b, a अपने को पता चली गया, वो हमने पहले पाँच सम में कर लिया, थ्री माइनस वन टू और ये ये सब लिख के एक्स बी ओके फिर उसके बाद फिर हमने सबसे पहले डिटर्मिनेंट निकाला। डिटर्मिनेंट निकालने के लिए आपको पता ही है, सबसे पहले एलिमेंट फ़र्स्ट लिखते हैं, ये छोड़ा ये छोड़ा, ये माइनस ये, ठीक है, ये हमने बहुत बार कर लिया है। आपने फ़र्स्ट फाइव क्वेश्चन इसी बेस पे किए हैं। अच्छा डिटर्मिनेंट ज़ीरो आ गया भाई। डिटर्मिनेंट क्या आ गया? ज़ीरो आ गया। और अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो आ जाए तो यूनिक सोल्यूशन तो पॉसिबल ही नहीं है। फिर ये काम तो हमने अपने 5.4 एक्सरसाइज का सम नंबर सेकंड में किया हुआ है। सेकंड क्वेश्चन में यही काम किया हुआ है। क्या काम किया है कि अगर यूनिक सोल्यूशन पॉसिबल नहीं होता तो फिर आपने क्या करना होता है? तो आपने एडजॉइंट ए का मल्टीप्लाई किससे करना है? बी से करना होता है। एडजॉइंट ए का मल्टीप्लाई बी से किया हमने फिर। एडजॉइंट ए अपने आप निकालना भाई, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग। एडजॉइंट ए सारे कोफैक्टर्स निकाल के उसका ट्रांसपोज, फिर एडजॉइंट ए का बी से मल्टीप्लाई भी करेंगे। अब इस क्वेश्चन में आप चेक करके देख लेना, एडजॉइंट ए का बी से मल्टीप्लाई जो भी आएगा वो ज़ीरो नहीं होगा। और अगर एडजॉइंट ए का बी से multiply not equal to zero तो ये मैंने आपको स्लैब लिखवा रखी है कि अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो होता है तो दो चीज़ें आती हैं, यानी केस चेक करना होता है आपने एडजॉइंट ए का मल्टीप्लाई बी से अगर नॉट इक्वल टू ज़ीरो आए, और अगर एडजॉइंट ए का बी से मल्टीप्लाई इक्वल टू ज़ीरो आए, ये आए तो कंसिस्टेंट एंड इनफाइनाइट सोल्यूशन होता है, और ये आए तो इनकंसिस्टेंट होता है। तो अब ये सम तो खत्म ही हो गया यहाँ पे, इनकंसिस्टेंट लिखते ही नो सोल्यूशन, ठीक है। ये था हमारा सिक्स क्वेश्चन का फ़र्स्ट पार्ट। अब मैं एक ऐसा सम उठाता हूँ जिसमें आपका एडजॉइंट ए का बी से मल्टीप्लाई ज़ीरो ज़रूर आएगा। ये तीनों के तीनों ज़ीरो ज़रूर आने चाहिए। एक भी अगर ज़ीरो आता है बाकी नहीं आते तो नॉट इक्वल टू ज़ीरो में ही माना जाएगा, ठीक है। अब हम एक और पार्ट उठाते हैं, सिक्स का सेकंड पार्ट है। सिक्स क्वेश्चन के सेकंड पार्ट में फिर वही दो इक्वेशन, तीन इक्वेशन दे रखी हैं, वही A x equal to B, x equal to A inverse B, वही ए, फिर वही एक्स, वही बी, ठीक है। डिटर्मिनेंट निकालेंगे, डिटर्मिनेंट ज़ीरो आएगा, एडजॉइंट का बी से मल्टीप्लाई करेंगे, एडजॉइंट का बी से मल्टीप्लाई करने पर वो भी ज़ीरो आएगा। अगर आएगा तो उसके बाद क्या करना है, सो एडजॉइंट का बी से मल्टीप्लाई ज़ीरो आने पर कंसिस्टेंट तो है बट इनफाइनाइट सोल्यूशन होगा। अब इनफाइनाइट सोल्यूशन में हमने टू बाई टू में तो कर लिया सेकंड क्वेश्चन में, पर थ्री बाई थ्री में आपने हमेशा हमेशा जेड को ही के रखना है, जेड को के रखना है। किसमें? अब एक ही क्वेश्चन में रख दोगे जेड को के, ये रही क्वेश्चन, अगर एक ही क्वेश्चन में रख दोगे तो बाकी दो वैल्यू निकालने के लिए अपना एक ही क्वेश्चन से थोड़ी निकालेंगे, इसलिए जेड को के हमने एक ही क्वेश्चन में नहीं रखना, दो ही क्वेश्चनों में रखना है। तो पहली और दूसरी में रख दिया हमने जेड को के, ठीक है। पहली और दूसरी को जेड को अगर के रखेंगे, ये x minus y plus k equal to three और ये बन गया two x plus y minus k equal to two, ये के रखा हुआ यहाँ से, फिर ये देखो मैंने रख के रखा x minus y plus k equal to three, two x plus y minus k equal to two, इस के को उठा के उस साइड भेज दो, अब ये फिर आपके पास दो इक्वेशनें आ गई, जैसे हमने पहले दो क्वेश्चन में किया एक्स वाई वाली इक्वेशन सोल्व करना, वैसे ही ये भी एक्स वाई वाली इक्वेशन आई हैं, पर इनको सोल्व वैसे नहीं करना। जैसे आप एलिमिनेशन मेथड लगा के सोल्व करते हैं, इनको भी वैसे ही सोल्व करना है जैसे आपने 5.4 का पहला और दूसरा सम किया है। यानी कि so we can write these equation four and five in the form of A x equal to B नहीं लिखना, नया नाम देना है, क्योंकि A x equal to B तो इस सम में पहले दिया जा चुका है। C y equal to D नाम दिया, तो वाई इक्वल टू क्या बन गया? सी इनवर्स डी। अब इसमें सी कौन है? जैसे आपका ए होता था, यानी कि सी हो गया आपके एक्स वाई के कोफिशिएंट, वाई हो गया आपका अननोन वेरिएबल एक्स वाई, बड़ा वाई लिखना है, यहाँ पे छोटा वाई आएगा एक्स और वाई, और डी कौन हो गया? बराबर वाला, यानी कि जो A x equal to B form लिखा करते थे हम लोग, ए होता था एक्स वाई के कोफिशिएंट, एक्स होता था एक्स वाई, बी होता था बराबर वाले। अब वो A x equal to B नाम नहीं दे सकते क्योंकि वो इस सब में पहले दिया जा चुका है, इसलिए अब हम इसको क्या नाम देंगे? C y equal to D form. जो वाई इक्वल टू क्या बनेगा? C inverse D. Y is equal to C तो इधर से जैसे वो ए उधर जाके वो ए इनवर्स हो जाता था, वैसे सी भी इधर से उधर जाके सी इनवर्स हो जाएगा। तो जिसमें सी क्या है, वाई क्या है और डी, डी बराबर वाला जो सारा मटेरियल है थ्री माइनस के और टू प्लस के, बाकी सारा काम वही है। अब सिंपल सी का डिटर्मिनेंट निकालो, ये कभी जीरो नहीं आएगा, हमेशा ही कुछ ना कुछ आएगा ही आएगा, जीरो कभी भी नहीं आएगा। एडजॉइंट सी निकाला, सारे को वेक्टर्स का ट्रांसपोज करके सी इनवर्स भी निकाला, सी इनवर्स का डी से भी मल्टीप्लाई किया, ठीक है, मल्टीप्लाई करके हमने बस ये जो डिवाइड में बैठा था वो अलग अलग डिवाइड में कर दिया, ठीक है। और y कौन था? एक्स वाई था, यानी x की वैल्यू फाइव बाई थ्री होगी, y की वैल्यू ये दूसरे वाली होगी, और z तो हमने पहले ही के माना हुआ था। ये हमारा सब यहाँ पर खत्म हो गया, ठीक है। अभी इसके जैसे दो पार्ट हो रहा है, आपने आप ट्राई करना। हाँ जी, फिफ्थ सेवन्थ क्वेश्चन है। सेवन्थ क्वेश्चन में, सिक्स के बाद सेवन्थ क्वेश्चन में लिखा हुआ है सॉल्व द होमोजीनियस इक्वेशन. अब ये होमोजीनियस इक्वेशन कौन सी आ गई है? तो सम थ्री बाई थ्री वाला ही, पर होमोजीनियस इक्वेशन की पहचान है एक्स वाई जेड के बाद जो कांस्टेंट पार्ट है वो एब्सेंट है, यानी कि सारे के सारे क्या हैं? जीरो है। यानी आप इनको लिखेंगे, ये होमोजीनियस इक्वेशन की पहचान है। सबसे पहले ए लिख लिया हमने, ए वही A x equal to B form में लिखा है, x equal to A inverse B हो गया, ए इनवर्स निकालने के लिए फॉर्मूला एडजॉइंट बाय डिटर्मिनेंट हो गया, ए भी हमको पता लग गया, एक्स भी पता लग गया, एक्स वाई जेड होता है, बी जो बराबर वाला मटेरियल होता है वो आपका बी है। बस कोई सिंपल सा ही सम है, ए इनवर्स निकालना है। ए इनवर्स निकालने के लिए सबसे पहले डिटर्मिनेंट निकाला, डिटर्मिनेंट आपका जो भी आया जीरो नहीं आया, यानी कि इनवर्स भी निकलेगा, यूनिक सोल्यूशन भी निकलेगा। अब मैंने कुछ भी नहीं निकाल के दिखाना आपको, और ना ही आपने निकालना इस सम में, आपने सिर्फ ये देख लेना है अभी डिटर्मिनेंट आपका नॉट इक्वल टू जीरो आया है तो एडजॉइंट भी निकलेगा, इनवर्स भी निकलेगा, ए इनवर्स का मल्टीप्लाई बी से भी होगा, और बी तो क्या है अपने पास, बी तो सारे क्या हैं, जीरो हैं। जब आप किसी मैट्रिक्स का जीरो मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करते हो तो आंसर जीरो नहीं आता, वही आया है बस यहाँ पे। यानी कि x जो था, x तो था x, y और z तो आपका कंपेयर करके x हो गया ज़ीरो, y हो गया ज़ीरो और z हो गया ज़ीरो। तो आपने ये कुछ भी नहीं करके दिखाना, आपने सीधा लिखना है अगर determinant not equal to zero आता है तो ओनली वन ट्रिवियल सोल्यूशन होता है। ट्रिवियल मतलब फिक्स है, एक ही सोल्यूशन होगा और वो क्या होगा, एक्स वाई जेड बराबर ज़ीरो। बस चुपचाप ये काम कर देना। किस सम में, होमोजीनियस वाले सम में। अगर आपका क्या आए, determinant not equal to zero आए, नॉट इक्वल टू ज़ीरो आए तो ओनली वन ट्रिवियल सोल्यूशन होगा, वो एक्स वाई जेड बराबर ज़ीरो। क्योंकि एडजॉइंट निकालोगे, इनवर्स निकालोगे, बी से मल्टीप्लाई करोगे, जब बी अपने को पता ही है ज़ीरो है तो आंसर तो ज़ीरो आना ही आना है, इसलिए हम लोग ऐसा कुछ नहीं करेंगे। ओके, अब एक ऐसा सम लेते हैं जिसमें आपका डिटर्मिनेंट इक्वल टू ही ज़ीरो आ जाए, तो वो देखो इन सब में ये सम लेंथी होते हैं, इसलिए मैं इनको आपको पहले से ही सोल्व करके इसलिए रखा हुआ है क्योंकि ये सारे सम है तो एक जैसे ही, बस एडजॉइंट निकालने में टाइम क्यों वेस्ट करें हम लोग। ठीक है, सेवंथ के सेकंड पार्ट में वही होमोजीनियस का ही है, एक्स वाई जेड के बाद कांस्टेंट पार्ट एब्सेंट है यानी कि ज़ीरो है, वही ए वही एक्स वही B, A X equal to B X equal to A inverse B, determinant निकाला वो ज़ीरो आ गया। ये डिटर्मिनेंट ज़ीरो आ जाए तो अपने को तो फिर दो काम चेक करने होते हैं, कौन कौन से, एक काम तो एडजॉइंट ए का मल्टीप्लाई, मतलब एडजॉइंट ए का मल्टीप्लाई बी से करना ही करना है, एडजॉइंट ए का बी से multiply not equal to zero तो कभी आएगा ही नहीं, क्योंकि बी तो आपके पास क्या है, सारे ज़ीरो हैं। अगर आप एडजॉइंट ए का बी से मल्टीप्लाई करोगे नॉट इक्वल टू ज़ीरो तो कभी आएगा ही नहीं, यानी कि इन सब में इनकंसिस्टेंट तो कभी आएगा ही नहीं। एडजॉइंट ए का बी से मल्टीप्लाई करोगे वो ज़ीरो आएगा ही आएगा, आपने करके दिखाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बी तो अपने पास क्या है, सारे ज़ीरो हैं, तो ये मल्टीप्लाई तो ज़ीरो आना ही आना है, इसलिए डिटर्मिनेंट इक्वल टू ज़ीरो आए तो एडजॉइंट ए का बी से मल्टीप्लाई भी ज़ीरो आएगा ही आएगा, आपने करके दिखाने की जरूरत नहीं है, बस सीधा लिखो so consistent but infinite solution. फिर अब सम तो वही थ्री बाई थ्री का है, इनफाइनाइट सोल्यूशन वाला सम आ गया, जो सिक्स्थ क्वेश्चन के सेकंड पार्ट में किया हमने, वही काम करेंगे। क्या, जेड को के मानना, जेड को के रखना किसमें, पहली और दूसरी क्वेश्चन में, ठीक है, जेड को के रखा हुआ हमने इधर से उधर भेज दिया, वही सिस्टम सारा फॉलो जो अभी करके बताया था आपको, यानी कि we can write these equation in the form of C Y equal to D, Y equal to क्या, सी इनवर्स डी, वही डिटर्मिनेंट सी का, वही एडजॉइंट, वही सी इनवर्स, वही डी से मल्टीप्लाई, वही आपके एक्स और वाई के में आएँगे, और जेड तो पहले के माना हुआ है। आगे बात समझ, ये सेवंथ क्वेश्चन था, कंप्लीट कर लो सिक्स्थ और सेवंथ, अभी एट कर।